वैसे दोस्तों, पिछले एक दो साल में अपनी इंडियन कंपनी जैसे टाटा, महिंद्रा या कहें थोड़ा बहुत फोर्स मोटर्स ने अपनी सेल्स में भाई बहुत अच्छी बढ़ोतरी भाई दिखा रखी है। लेकिन इसके उलट जो काफ़ी ज़्यादा ब्रांड्स चलते थे बजट रेंज में, जैसे आपकी रेनॉल्ट, निसान और आपकी किया वगैरह, वो भाई उनकी सेल्स भाई काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई है। लेकिन इन्हीं कंपनियों ने अपने एक्सपोर्ट के मामले में, यानी कि INDIA से गाड़ी बनाकर बाहर दूसरे देशों में भेजना या बेचने में भाई काफ़ी ज़्यादा भाई कमाल कर दिया है। उसमें भाई इंडियन कंपनी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं कर पाई है, हम महिंद्रा को छोड़ के। तो दोस्तों बात कर लेते हैं TOP 10 CAR Brands जिन्होंने भाई एक्सपोर्ट की हैं गाड़ियां INDIA से बाहर बना के JUNE 2024 में। तो दोस्तों चलो भाई, तो टाटा ने सिर्फ 100 गाड़ियां भाई एक्सपोर्ट की हैं बाहर देश में, चाहे नेपाल हो जाए, श्रीलंका, कोई भी हो जाए, सिर्फ सिर्फ 100 गाड़ियाँ की हैं। मतलब टाटा ने भाई एक्सपोर्ट के मामले में बहुत ज़्यादा पीछे है। अगर आपको दोस्तों TOP 10 टाइटल पढ़ के अच्छा नहीं लगा, सिर्फ 7 गाड़ियाँ मिल रही तो भाई मुझे इसके लिए माफ़ कर देना। तो दोस्तों बात करते हैं सेवन्थ पोजीशन में बैठी है टोयोटा। इसकी 1722 यूनिट्स भाई बिकी है JUNE 2024 में। बिकी मतलब कि बाहर यानी कि एक्सपोर्ट हुई हैं। INDIA से गाड़ी बना के टोयोटा अपनी गाड़ियां भाई बार बार देशों में बेच रहा है। और आप जानते हो दोस्तों कि टोयोटा अपने पूरे पूरे वर्ल्ड में अपनी मोस्ट लेवल गाड़ियां भाई बनाने के लिए भाई जाना जाता है, चाहे उनके बॉडी स्ट्रक्चर या पैनल गैप्स के बारे में या उनके इंटीरियर क्वालिटी के बारे में बात करें या उनके इंजन के बारे में ही बात कर लें, हर तरफ से भाई टोयोटा बहुत ज़्यादा लेवल है। तो बढ़िया बढ़िया INDIA में और ज़्यादा गाड़ियाँ बना के एक्सपोर्ट करो भाई, एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। सिक्स पोजीशन पे बैठी है अपनी देसी कंपनी विदेशों में झंडा गाड़ने वाली महिंद्रा। इसकी 2597 यूनिट्स भाई एक्सपोर्ट हो रखी हैं। और इसी जो यूनिट्स है इसमें सभी सभी भाई व्हीकल्स है शामिल है, चाहे पैसेंजर व्हीकल्स के बारे में बात करें या थ्री व्हीलर या इलेक्ट्रिक या फिर कहें कमर्शियल व्हीकल्स के ही बारे में भाई बात कर लें, क्योंकि महिंद्रा ने जो सेल्स रिपोर्ट दिया उसमें सिर्फ टोटल एक्सपोर्ट व्हीकल्स के बारे में बात की है, अलग अलग उसमें नहीं बताया कि भाई इतनी ये पैसेंजर बिकी, इतनी भी पैसेंजर बिकी है, तो मुझे इसके लिए माफ़ कर देना। तो भाई महिंद्रा आपको जानते हो, महिंद्रा 100 से ज़्यादा देशों में भाई अपनी व्हीकल्स भाई बेच रहा है। और भाई महिंद्रा तो टाटा के एक्सपोर्ट के मामले में टाटा से भाई बहुत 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 ज़्यादा आ गया है। तो टाटा भी अगर अपनी एविनिया या कर्व वगैरह को भाई एक्सपोर्ट करे तो शायद उनकी सेल्स बढ़ जाए। फिफ्थ पोजीशन पे बैठी है Hyundai की सिस्टर कंपनी किया। इसकी 3206 यूनिट्स भाई बिक रही है। वैसे टोटल टोटल सेल्स में वैसे किया कि 21,300 यूनिट्स बिकी, अगर हम डोमेस्टिक को भी मिला ले तो भाई एक्सपोर्ट में ना काफ़ी अच्छा मतलब किया कर रही है कि INDIA में गाड़ियाँ बना के बाहर कंट्री में एक्सपोर्ट करे तो भाई किया पूरे पूरे देश में वैसे भी मशहूर है, यूके में भी है, अमेरिका में भी है, मतलब किया भाई हर जगह है। वैसे अपनी इंडियन कंपनीज भी भाई कोरियन कंपनीज की तरह भाई अगर झंडे गाड़ ले तो भाई मज़ा आ जाएगा। Tata Mahindra please go ahead. Fourth position पे बैठी है होंडा, इसकी 4972 यूनिट्स भाई एक्सपोर्ट हो रखी है JUNE 2024 में। वैसे होंडा अपनी एलिवेट के आने के बाद INDIA में अपनी सेल्स भाई बढ़ा चुका ही है और इनके आने वाली अमेज फेसलिफ्ट ही इनके सेल्स यानी कि INDIA के सेल्स में भाई ये बढ़ोतरी करने ही वाली है, क्योंकि अमेज एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, अभी भी काफ़ी अच्छे तरीके से भाई बिक जाता है और फेसलिफ्ट के साथ तो भाई और ज़्यादा बिकने लगेगा। तो होंडा को यही बस एक ये प्रार्थना है कि भाई रुकना मत, नई नई गाड़ियाँ स्पेशली INDIA के लिए भाई लेके आते रहो। जैसे आप एलिवेट वगैरह लेके आए वैसे ही कुछ एक कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में भाई ले आओ, क्योंकि वो हॉटेस्ट सेगमेंट है अपने INDIA में, तो भाई आपकी सेल्स भाई और ज़्यादा बढ़ेगी। और थर्ड पोजीशन पे एक ऐसी कंपनी जो INDIA में बहुत ज़्यादा सुस्त चल रही है, लेकिन एक्सपोर्ट्स के मामले में बद दबा करके भाई आग लगा रखी है। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों जापानीज़ कंपनी निसान की। जी हाँ दोस्तों, इसकी एक्सपोर्ट यूनिट्स है भाई 8177 यूनिट्स, यानी कि INDIA में गाड़ियाँ बनाते हैं पर INDIA में कम बेच के भाई ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो भाई देख लो भाई निसान एक्सपोर्ट ज़्यादा कर रहा है as compare to domestic vehicles के मामले में। वैसे एक्सपोर्ट्स इसलिए भी ज़्यादा हैं क्योंकि यहाँ INDIA में सिर्फ उनका एक मॉडल आ रहा है मैग्नेट, लेकिन एक्सपोर्ट के मामले में ये तीन चार गाड़ियाँ भाई बना करके INDIA से भाई बाहरले देश में भाई एक्सपोर्ट करे जा रहे हैं। तो भाई वो जो तीन चार जो गाड़ियाँ भाई बाहर देश में जो बना के एक्सपोर्ट कर रहे हैं, थोड़े भाई यहाँ पर भी लॉन्च कर दो, क्या पता आपकी सेल्स बढ़ जाए और हमें भी थोड़े से निसान की जो निसान जापानीज़ कंपनी वाली जो फीलिंग है, हम भी अगर मैग्नेट के अलावा अगर कोई ऑप्शन चूज़ करना चाहे भाई कर लेंगे। प्लीज़ भाई कुछ तो ले आओ निसान वालों, कुछ तो आओ। सेकंड पोजीशन पे बैठी है जो INDIA के सेल्स में भी सेकंड पोजीशन पे होती है ह्युंडई, इसकी 14,700 यूनिट्स भाई एक्सपोर्ट हो चुकी है JUNE 2024 में। और भाई हमेशा से ह्युंडई को सेकंड पोजीशन की आदत है, अगर INDIA के डोमेस्टिक सेल्स हो तब भी सेकंड पोजीशन में है, एक्सपोर्ट्स के मामले में हो INDIA से तब भी भाई सेकंड पोजीशन में बैठे हुआ है। वो क्यों दोस्तों? क्योंकि जो नंबर वन पे है वो भाई हमेशा नंबर वन पे रहता है और नंबर वन पोजीशन पे बैठा है। और आपने बिल्कुल ही बिल्कुल सही सही सोच रखा है मारुति सुजुकी, इसकी thirty one thousand thirty three units भाई एक्सपोर्ट हो चुकी है JUNE 2024 में। और जो ये जो सेल्स फिगर है इसमें कमर्शियल व्हीकल्स और इनके बाकी व्हीकल्स भी भाई शामिल है, क्योंकि इन्होंने भी भाई महिंद्रा की तरह इसमें ये नहीं बताया कि इसमें इतना एक्सपोर्ट में इतना पैसेंजर व्हीकल है, इसमें इतना कमर्शियल व्हीकल है, ये सब नहीं बताया, सिर्फ एक्सपोर्ट के बारे में बताया है। तो ये आपके सेल्स आपके फिगर के सामने है। तो मुझे बताओ दोस्तों, आपको क्या लगा कि आपके जो फेवरेट कार कंपनी है वो कितना एक्सपोर्ट करते होंगे INDIA से बाहरले देशों में? क्या आप सही थे? मुझे कमेंट्स में भाई ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए आए हो तो justROCK चैनल को भाई Subscribe भी कर दो। So be happy, be safe, bye.